गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम चैप्टर फाइव Physics का चैप्टर फाइव वैद्युत चुम्बकीय प्रेरण का अध्ययन करेंगे। वैद्युत चुम्बकीय प्रेरण की पहली हेडिंग है चुंबकीय फ्लक्स। सबसे पहले हम चुंबकीय फ्लक्स की डिफिनीशन, उसका सिंबल, उसके विषय में, ठीक उसी के विषय में अध्ययन करेंगे। तो देखें, सबसे पहली हेडिंग है आपकी चुंबकीय फ्लक्स। ठीक, चुंबकीय फ्लक्स को ठीक इंग्लिश में बोलते हैं मैग्नेटिक फ्लक्स। ठीक, तो देखेंगे चुम इसको क्या, इसकी डिफिनेशन हम क्या लिखेंगे, चुंबकीय क्षेत्र में स्थित किसी तल से उसके लंबवत गुजरने वाली बल रेखाओं की संख्या को उस तल से संबद्ध चुंबकीय फ्लक्स कहते हैं। तो हमें, तो आपको क्या लिखना है कि चुंबकीय क्षेत्र में स्थित किसी तल से उसके लंबवत गुजरने वाली बल रेखाओं की संख्या को उस तल से संबद्ध चुंबकीय फ्लक्स कहते हैं। चुंबकीय फ्लक्स को फाई से व्यक्त करते हैं। ठीक, फार्मूला हो जाएगा phi equal capital B into capital A. ठीक, यहाँ पर फाई क्या है, चुंबकीय फ्लक्स है, कैपिटल बी क्या है, चुंबकीय क्षेत्र है, कैपिटल ए क्या है, क्षेत्रफल है। ठीक, तो देखेंगे आगे, इसी का मात्रक निकालेंगे हम, सूत्र से निकालेंगे तो लिखेंगे एम के एस पद्धति में फाई इक्वल, सूत्र से निकालेंगे phi equal B into A. ठीक, तो यहाँ पर बी का चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक क्या होता है, न्यूटन प्रति एम्पियर डैश मीटर। तो हमने लिख लिया न्यूटन ठीक अपान एम्पियर डैश मीटर, फिर इंटू क्षेत्रफल का मात्रक मीटर स्क्वायर होता है वो लिख लिया। इसके बाद इसको जब हम हल करेंगे तो मीटर से मीटर कैंसिल हो जाएगा, तो आपका आ जाएगा न्यूटन डैश मीटर प्रति एम्पियर। ठीक, तो ये आपका चुंबकीय फ्लक्स का मात्रक आया। ठीक, अब देखें इसको लिखेंगे आगे। ठीक, एम के एस पद्धति में फाई को वेबर से भी प्रदर्शित करते हैं, मतलब एम के एस पद्धति में फाई का मात्रक वेबर होता है। ठीक, और सी जी एस पद्धति में फाई का मात्रक ठीक मैक्सवेल होता है। ठीक, तो सी जी एस पद्धति में फाई का मात्रक मैक्सवेल होता है। ठीक, फिर देखें विमीय सूत्र। ठीक, अब इसी सूत्र से हम विमा निकालेंगे तो लिखेंगे phi equal B into A से। ठीक है, कैपिटल बी आपका चुंबकीय क्षेत्र है और हमने चुंबकीय क्षेत्र की विमा निकाली थी B equal F upon I L से। ठीक, तो हमने निकाली थी वहाँ पर, ये आप पढ़ चुके हैं चुंबकीय क्षेत्र। तो विमा क्या थी, M T minus two A minus one.
फिर इंटू लिखा, कैपिटल ए कैपिटल ए क्षेत्रफल है, क्षेत्रफल की विमा होती है एल स्क्वायर लिख लिया। इसके बाद हल करेंगे तो आएगा phi equal M L two T minus two A minus one, हल कर लेंगे विमा, ठीक, तो आ जाएगा M L two T minus two A minus one, ठीक। फिर देखें आगे, तो चुंबकीय फ्लक्स की विमा क्या होती है, ठीक, M L two T minus two A minus one, ठीक। इसके बाद देखें आगे चुंबकीय फ्लक्स घनत्व, ठीक, तो पूछा है चुंबकीय फ्लक्स घनत्व क्या है, तो हमें क्या बताना है, चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत रखे मात्रक क्षेत्रफल से जितनी चुंबकीय बल रेखाएं गुजरती हैं उसे चुंबकीय फ्लक्स घनत्व कैपिटल बी कहते हैं, ठीक। चुंबकीय फ्लक्स से ही बना है चुंबकीय फ्लक्स घनत्व। तो क्या कह रहा है कि चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत रखे मात्रक क्षेत्रफल से जितनी चुंबकीय बल रेखाएं गुजरती हैं उसे चुंबकीय फ्लक्स घनत्व कैपिटल बी कहते हैं। इसी को क्या कहते हैं, चुंबकीय फ्लक्स घनत्व को चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता भी बोलते हैं, ठीक। तो यहाँ पर हम इसका फार्मूला लिखेंगे, उसी से बनाएंगे, तो क्या हो जाएगा, कैपिटल बी बराबर फाई अपान ए। फिर हम इसका मात्रक यहाँ पर निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, बी बराबर फाई अपान ए, ठीक है। फाई अपान से हल करेंगे तो फाई आपका चुंबकीय फ्लक्स है, चुंबकीय फ्लक्स का मात्रक हमने बताया वेबर होता है। कैपिटल ए, कैपिटल ए का मात्रक मीटर स्क्वायर होता है, तो आपका चुंबकीय फ्लक्स घनत्व का मात्रक आया, ठीक, वेबर प्रति मीटर स्क्वायर, ठीक, या चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक आया वेबर प्रति मीटर स्क्वायर। हमने नीचे लिख भी दिया है, ठीक, क्या नोट में लिख दिया है कि चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता कैपिटल बी को चुंबकीय फ्लक्स घनत्व भी कहते हैं, ठीक, या चुंबकीय फ्लक्स घनत्व को चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता भी कहते हैं, ठीक। इसको इसका सिंबल कैपिटल बी होता है। फिर देखें इसका मान, कुछ मान लिखना है, नीचे लिखेंगे एक न्यूटन प्रति एम्पियर डैश मीटर बराबर होता है वन वेबर प्रति मीटर स्क्वायर, ठीक, बराबर इसको क्या लिख सकते हैं, एक टेस्ला, मतलब ये तीनों एक दूसरे के हैं, बराबर हैं, ठीक। फिर देखें इसके बाद विद्युत चुंबकीय प्रेरण, ठीक, अब हेडिंग डालनी है विद्युत चुंबकीय प्रेरण, तो ये क्या लिखना है, सन 1830 में फैराडे ने एक विचार दिया कि कुंडली के अंदर चुंबक फेंकने से कुंडली में क्षण भर की धारा प्रवाहित हुई, ठीक, क्षण भर के लिए क्या हुआ, धारा प्रवाहित हुई, जिससे धारा मापी में विक्षेप उत्पन्न हुआ। इसी प्रकार फैराडे ने एक नई घटना की खोज की जिसे विद्युत चुंबकीय प्रेरण कहते हैं, ठीक। तो आपको क्या बताना है कि सन 1830 में फैराडे ने एक विचार दिया और विचार में क्या दिया कि कुंडली के अंदर चुंबक फेंकने से कुंडली में क्षण भर के लिए धारा प्रवाहित हुई, जिससे धारा मापी में विक्षेप उत्पन्न हुआ। तो इस प्रकार फैराडे ने एक नई घटना की खोज की जिसको क्या नाम दिया, विद्युत चुंबकीय प्रेरण। फिर देखिए इसके बाद क्या है, हेडिंग डालनी है फैराडे के विद्युत चुंबकीय प्रेरण के नियम, ठीक। फैराडे के विद्युत चुंबकीय प्रेरण के नियम, जो नियम दिए तो क्या है, इनके दो नियम हैं।
तो आपको लिखना है फैराडे ने प्रयोगों के आधार पर विद्युत चुंबकीय के दो नियमों का प्रतिपादन किया। नंबर एक हेडिंग है प्रथम नियम, ठीक। तो अब इन्होंने प्रथम नियम देखें क्या दिया है, क्या लिखेंगे, जब किसी परिपथ से बद्ध चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होता है तो उस परिपथ में एक विद्युत वाहक बल उत्पन्न होता है, ठीक, जिसे प्रेरित विद्युत वाहक बल टी ई एम एफ कहते हैं, ठीक। तो यहाँ पर क्या है ये, जब किसी परिपथ से बद्ध चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होता है तो उस परिपथ में एक विद्युत वाहक बल उत्पन्न होता है जिसे प्रेरित विद्युत वाहक बल कहते हैं। फिर देखेंगे आगे क्या है, इसे ठीक, यह जो उसे प्रेरित विद्युत, अब क्या है इसके बाद परिपथ यदि बंद है, ठीक, यदि परिपथ बंद है तो जो धारा बहती है उसे प्रेरित विद्युत धारा और इस घटना को विद्युत चुंबकीय प्रेरण कहते हैं। तो यह धारा केवल तब तक बहती है जब तक कि चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होता रहता है, ठीक। क्या कहता है नियम कि जब तक कि चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होता रहता है, ठीक, बल रेखाओं की संख्या बढ़ने पर विपरीत धारा, ठीक, इनवर्स करंट तथा घटने पर समान धारा डायरेक्ट करंट उत्पन्न होती है। तो क्या करें कि अगर बल रेखाओं की संख्या बढ़ रही है तो विपरीत धारा इनवर्स करंट में ठीक होगी और तथा घटने पर क्या होगा, समान धारा उत्पन्न होती है, ठीक, डायरेक्ट करंट उत्पन्न होता है। इसके बाद देखें द्वितीय नियम में क्या कहा, ठीक है, फैराडे का द्वितीय नियम देखें, प्रेरित विद्युत वाहक बल का मान फ्लक्स परिवर्तन की दर के अनुक्रमानुपाती होता है, ठीक। प्रेरित विद्युत वाहक बल क्या होता है, स्मॉल ई होता है। स्मॉल ई क्या कह रहा है कि प्रेरित विद्युत वाहक बल का मान फ्लक्स परिवर्तन की दर के अनुक्रमानुपाती होता है। यदि फ्लक्स परिवर्तन की दर समान रहती है तो एक स्थिर विद्युत वाहक बल उत्पन्न होगा, ठीक। तो देखिए चुंबकीय फ्लक्स परिवर्तन की दर, ठीक, बराबर फार्मूला है आपका phi two minus phi one नहीं अपान डेल्टा टी। तो phi two minus phi one क्या है, चुंबकीय फ्लक्स परिवर्तन की दर, ठीक, बराबर क्या करना है इसके phi two minus phi one के बराबर में डेल्टा फाई इसको लिखेंगे, ठीक, delta phi upon delta T. अब नीचे से लिखेंगे यदि प्रेरित विद्युत वाहक बल स्मॉल ई हो तो फैराडे के द्वितीय नियम से, तो हमें क्या जो नियम में बताया तो लिखेंगे स्मॉल ई अनुक्रमानुपाती delta phi upon delta T, ठीक। तो यही कह रहा था, ऊपर कह रहा था कि प्रेरित विद्युत वाहक बल का मान फ्लक्स परिवर्तन की दर के अनुक्रमानुपाती होता है, ठीक। तो यहाँ पर फ्लक्स परिवर्तन की दर क्या है, डेल्टा फाई है, मतलब phi two minus phi one है, ठीक। तो ये हो गया। तो अब इसको हमने इस तरह जो भाषा में कहा था उसी रूप में लिख लिया, ई अनुक्रमानुपाती delta phi upon delta T. फिर देखिए इसके आगे, ठीक, या इसको हम लिख सकते हैं ई बराबर minus delta phi upon delta T, ठीक। फिर देखिए आगे लिखेंगे इस सूत्र में ऋण चिन्ह लेंज के नियम से लिया गया है।
ऋणात्मक चिन्ह प्रदर्शित करता है कि विद्युत वाहक बल सदैव फ्लक्स परिवर्तन का विरोध करता है, यही लेंज का नियम है, ठीक। फिर आगे हम लिखेंगे, यदि बंद परिपथ के रूप में यन फेरों की कुंडली हो तो कुंडली में उत्पन्न प्रेरित विद्युत वाहक बल स्मॉल ई बराबर minus N into delta phi upon delta T, ठीक, इसका मात्रक हो जाएगा वेबर प्रति सेकेंड या वोल्ट, ठीक। फिर देखें आगे हेडिंग डालें लेंज का नियम। लेंज का नियम क्या है? सन 1834 में लेंज ने एक नियम दिया जो बंद परिपथ में प्रेरित धारा की दिशा की जानकारी देता है। तो क्या है लेंज का नियम? सन 1834 में लेंज ने एक नियम दिया। क्या नियम दिया? जो बंद परिपथ में प्रेरित धारा की दिशा की जानकारी देता है। तो इस नियम के अनुसार क्या कह रहा है? इस नियम के अनुसार कि विद्युत चुंबकीय प्रेरण की प्रत्येक अवस्था में प्रेरित धारा की दिशा इस प्रकार होती है कि वह उस कारण का विरोध कर सके जिसके कारण वह उत्पन्न हुई है, ठीक। तो क्या कह रहा है कि विद्युत चुंबकीय प्रेरण की प्रत्येक अवस्था में प्रेरित धारा की दिशा इस प्रकार होती है कि वह उस कारण का विरोध कर सके जिसके कारण वह उत्पन्न हुई है, ठीक। तो यही आपका क्या होता है? लेंज का नियम होता है, ठीक। लेंज का नियम ऊर्जा संरक्षण सिद्धांत पर आधारित होता है, ठीक। फिर देखें अगला, ठीक, अगली हेडिंग है फ्लेमिंग का दाएँ हाथ का नियम। फ्लेमिंग का दाएँ हाथ का नियम क्या है? इस नियम के अनुसार ठीक, यदि हम दाएँ हाथ का अंगूठा, उसके पास वाली अंगुली तथा बीच वाली अंगुली तीनों को एक दूसरे के लंबवत समायोजित करें, ठीक, और यदि अंगूठे द्वारा चालक की गति की दिशा अंगूठे के पास वाली अंगुली द्वारा चुंबकीय क्षेत्र की दिशा व्यक्त होती है तो चालक में प्रेरित धारा की दिशा बीच वाली अंगुली द्वारा व्यक्त होगी, ठीक। तो ये कर लेना है और यहाँ पर आपको क्या है, चित्र बना लेना है, ठीक। किताब होगी आपके पास, किताब का भी यूज कर लेना है, ठीक। फिर देखिए यहाँ पर नोट में क्या लिखना है, फ्लेमिंग का दाएँ हाथ का नियम प्रेरित धाराओं के लिए है। फ्लेमिंग का दाएँ हाथ का नियम क्या है? प्रेरित धाराओं के लिए है, ठीक। फिर देखिए इसके बाद क्या है, स्वप्रेरण। स्वप्रेरण में क्या लिखेंगे? सेल्फ इंडक्शन। स्वप्रेरण क्या है? स्वप्रेरण का मतलब होता है आत्म प्रेरण, ठीक। तो देखिए इसके अंदर क्या है, स्वप्रेरण की घटना की खोज सन 1832 में अमेरिकी नहीं, अमेरिकी जोसेफ हेनरी ने की थी, ठीक। तो ये कहाँ के थे? अमेरिकी, अमेरिका के थे जोसेफ हेनरी, ठीक। इन्होंने क्या की थी? इसकी खोज की थी। तो इन्होंने क्या बताया कि किसी चक्र में धारा परिवर्तन के कारण, ठीक, किसी चक्र में धारा परिवर्तन के कारण उसी चक्र में प्रेरित विद्युत वाहक बल का उत्पन्न होना स्वप्रेरण कहलाता है, ठीक। तो कह रहा है कि किसी चक्र में धारा परिवर्तन के कारण, ठीक, धारा परिवर्तन के कारण उसी चक्र में प्रेरित विद्युत वाहक बल का उत्पन्न होना, ठीक, स्वप्रेरण कहलाता है।
ठीक, चित्र में दिया हुआ है, क्या दी हुई है, प्रेरित धारा दी हुई है जो बह रही है। ठीक, क्या कह रहा है, मुख्य धारा बढ़ती हुई, इसमें क्या हो रहा है, मुख्य धारा बढ़ रही है। ठीक, तो नीचे से ऊपर की ओर जा रही है। इसके बाद देखिए यहाँ पर कुंजी दी हुई है के, ठीक, बी यहाँ पर बैटरी दी हुई है, आर एच धारा नियंत्रक है। ठीक, तो दोनों चित्र बने, एक में घट रही है धारा, एक में बढ़ रही है, तो इसको आपको क्या करना है, बना लेना है। ठीक, फिर देखें इसके बाद हेडिंग डालनी है स्वप्रेरण गुणांक अथवा स्वप्रेरकत्व। तो इसके अंदर हम लिखेंगे माना, ठीक है, इसे मान रहे हैं, क्या लिखेंगे, माना कैपिटल एन फेरों वाली एक कुंडली में आई विद्युत धारा प्रवाहित हो रही है। इस धारा के कारण प्रत्येक फेरे से बद्ध चुंबकीय फ्लक्स फाई है, अतः कुंडली से बद्ध कुल चुंबकीय फ्लक्स एन फाई होगा। ठीक, दूसरे शब्दों में इसको लिख सकते हैं क्या कि कुंडली से बद्ध चुंबकीय फ्लक्स, ठीक, कुंडली से बद्ध चुंबकीय फ्लक्स कुंडली में प्रवाहित धारा के अनुक्रमानुपाती होता है। ठीक, तो ये कह रहा है कि चुंबकीय फ्लक्स यहाँ पर क्या है, एन फाई है, तो यहाँ पर ये किसके अनुक्रमानुपाती होगी, धारा के। ठीक, तो बस हमको क्या लिखना है, जो भाषा कह रही है वही सिंबल दे देना है। तो हम नीचे से हम लिख लेंगे इसको, अर्थात लिख सकते हैं एन फाई अनुक्रमा अनुक्रमानुपाती स्मॉल आई। ठीक, तो आप देखिए अनुक्रमानुपाती का चिन्ह हटाया तो यहाँ पर एक नियतांक आएगा, तो हम इसको लिख सकते हैं या करके एन फाई बराबर एल इंटू आई। ठीक, तो यहाँ पर यल क्या है, एक नियतांक है, जिसको क्या बोलेंगे, कुंडली का स्वप्रेरण गुणांक कहते हैं। तो एन फाई बराबर एल आई आया, यल क्या है, एक नियतांक होता है जिसे कुंडली का स्वप्रेरण गुणांक कहते हैं। ठीक, यहाँ पर कैपिटल एल है स्वप्रेरण गुणांक। फिर देखिए इसके बाद समीकरण में, ठीक, अब समीकरण में क्या लिखना है हमको, ठीक, उसी समीकरण को बनाना है, तो बन, क्या लिखेंगे, हमें ये ज्ञात करना है कैपिटल एल बराबर, तो लिख लेंगे उसी को, एन फाई बराबर एल इंटू आई था, तो लिखेंगे एल बराबर एन फाई अपान आई हो जाएगा। ठीक, इसको ब्रैकेट में बंद कर लेंगे। फिर नीचे से लिखेंगे यदि आई बराबर वन एम्पियर हो, ठीक, आई बराबर वन एम्पियर हो तो क्या हो जाए, एल बराबर एन फाई, आई का मान वन हो गया, एल बराबर एन फाई बचा। फिर अर्थात में लिख सकते हैं किसी कुंडली का स्वप्रेरण गुणांक, ठीक, किसी कुंडली का स्वप्रेरण गुणांक उस चुंबकीय फ्लक्स के तुल्य होता है जो उस कुंडली में एकांक धारा प्रवाहित होने पर उत्पन्न होता है। ठीक, फिर इसके बाद हम लिखेंगे यदि कुंडली में बहने वाली धारा, ठीक, डेल्टा टी सेकेंड में आई वन से बदलकर आई टू हो जाए तो फ्लक्स परिवर्तन एन डेल्टा फाई बराबर N phi two minus N phi one. फिर इसको हम लिखेंगे इस रूप में लिख देंगे क्या, ठीक है, L I two minus L I one. ठीक, तो कह रहा था कि यदि कुंडली में बहने वाली धारा डेल्टा टी सेकेंड में आई वन से बदलकर आई टू हो जाए तो फ्लक्स परिवर्तन, तो इसमें हम कॉमन कर लेंगे यल, यल बरा यल कोष्टक में आ जाएगा I two minus I one, फिर इक्वल में लिख लेंगे इसको इस रूप में लिख सकते हैं यल इंटू डेल्टा आई, ठीक हो जाएगा। फिर लिखेंगे चूंकि फ्लक्स परिवर्तन की दर ये इसके बराबर में आ जाएगी तो लिखेंगे एन इंटू डेल्टा फाई ठीक, अपान डेल्टा टी बराबर L into delta I upon delta T, ठीक, दोनों में क्या डेल्टा टी का भाग दिया गया है, ठीक, तो ठीक, तो आप देखें क्या हो जाएगा, स्मॉल यहाँ पर क्या हो जाए, small E N delta phi upon delta T बराबर होता है स्मॉल ई, तो लिख लेंगे स्मॉल ई बराबर, ठीक है, आपने पढ़ा है इसको ऊपर, ठीक, तो लिख लेंगे यहाँ पर स्मॉल ई बराबर क्या बचा, अच्छा N delta phi upon delta T बराबर L into delta I upon delta T, इसको पढ़ाया आपने, L into delta I upon delta T, ठीक, किसके बराबर, स्मॉल ई के बराबर, प्रेरित विद्युत वाहक बल के बराबर, ठीक, तो हम लिखेंगे स्मॉल ई बराबर minus N into delta phi upon delta T, ठीक हो जाएगा, ठीक हो जाएगा। फिर देखें नीचे से क्या लिखेंगे, या, ठीक, या, या इसी के ये बराबर है, ठीक, तो लिखेंगे स्मॉल ई बराबर माइनस यल, ठीक, into delta I upon delta T, ठीक, तो हो गया ये। फिर देखें आप हमें क्या निकालना है, यल निकालना है, तो लिखेंगे यल बराबर माइनस ई, ठीक, upon delta I upon delta T, ठीक, तो ये आपका मेन फार्मूला, तो इसको अभी हम बनाएंगे नीचे से, ठीक, आपको इसको ब्रैकेट में बंद कर लेना है। फिर देखें आगे लिखेंगे जहां delta I upon delta T बराबर वन एम्पियर प्रति सेकेंड हो तो यल बराबर क्या हो जाएगा, बराबर माइनस ई हो जाएगा, जब delta I upon delta T क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा, तो यल बराबर ई संख्यात्मक लिख देंगे, माइनस हट जाएगा, यहाँ पर लिख देंगे संख्यात्मक, तो नीचे से लिखें अतः किसी कुंडली का स्वप्रेरण गुणांक, ठीक है, आंकिक रूप में, ठीक, आंकिक रूप से उस प्रेरित विद्युत वाहक बल के बराबर होता है जो उस कुंडली में एकांक धारा परिवर्तन की दर से उत्पन्न होता है। फिर हम मात्रक निकालेंगे उसी सूत्र से, ठीक, स्वप्रेरकत्व का मात्रक निकालेंगे इसी सूत्र से, क्या है, कैपिटल एल बराबर minus E into delta T upon delta I, ठीक है, minus E into delta I upon delta T upon delta I. अब देखें यहाँ पर लिखेंगे तो ई का मात्रक into delta T upon delta I, ठीक है, अब ई का मात्रक प्रेरित विद्युत वाहक बल का मात्रक होता है वोल्ट, ठीक है, इंटू डेल्टा टी क्या है, समय, समय का मात्रक क्या होता है, सेकेंड, ठीक, डेल्टा आई क्या है, धारा है, धारा का मात्रक क्या हो जाएगा, एम्पियर, ठीक, तो हमने लिख लिया, ठीक, volt into second upon ampere. तो हम लिखेंगे अर्थात यल का मात्रक वोल्ट डैश सेकेंड प्रति एम्पियर, ठीक, जिसे क्या बोलेंगे, हेनरी भी कहते हैं, ठीक। तो व्यवहार में हेनरी के छोटे मात्रक देख लें क्या है, ठीक, वन मिली हेनरी मतलब वन एम एच बराबर टेन की पावर माइनस तीन हेनरी, ठीक, वन माइक्रो हेनरी बराबर टेन की पावर माइनस सिक्स हेनरी, ये मान है, ठीक, तो ये हो गया। फिर देखें आगे हेडिंग है, स्वप्रेरकत्व का विमीय सूत्र, तो हमें उसी सूत्र से विमा भी निकालनी है स्वप्रेरक प्रेरक की। तो देखिए यहाँ पर कैपिटल एल बराबर minus E into delta T upon delta I. फिर यहाँ पर प्रेरित विद्युत वाहक बल, ठीक, ये आपका जो विभवांतर की विमा होती है वो यहाँ इसकी विमा हो जाएगी, ठीक। तो यहाँ पर स्मॉल ई की विमा हो जाएगी M L two T minus three A minus one, फिर इंटू डेल्टा टी समय है, समय की विमा कैपिटल टी हो जाएगी अपान डेल्टा आई, आई धारा है, धारा की विमा कैपिटल ई। इसको हल करेंगे तो क्या आ जाएगा एम एल टू, ठीक है, टी माइनस थ्री और टी है तो टी माइनस थ्री में टी घट जाएगा, मतलब वन घट जाएगा माइनस थ्री में, तो कितना हो जाएगा टी माइनस टू हो जाएगा। तो M L two T minus two A minus one into, फिर नीचे वाला जो हर में ए दिया हुआ है वो अंश में इंटू में जाएगा तो माइनस में हो जाएगा, तो इंटू ए माइनस वन हो जाएगा घात। इसके बाद इसको हल करेंगे तो आ जाएगा आपका M L two T minus two A minus two, A minus one A minus one जुड़ जाएगा, M L two T minus two A minus two हो जाएगा। फिर देखिए इसके बाद इसका एम के एस पद्धति में मात्रक निकालना है, ठीक, तो आपको लिख लेना है एम के एस पद्धति में मात्रक क्या हो जाएगा, एम क्या है द्रव्यमान, द्रव्यमान का मात्रक किलोग्राम, ठीक, एल क्या है लंबाई, लंबाई का मात्रक मीटर स्क्वायर हो जाएगा। यहाँ पर टी माइनस टू है मतलब सेकेंड, सेकेंड की पावर माइनस टू हो जाएगा। फिर क्या है ठीक ए माइनस टू है तो ए माइनस टू क्या हो जाएगा एम्पियर, यहाँ पर एम, ठीक, तो लिख लेना है ए माइनस टू, ठीक, तो एम्पियर माइनस टू हो जाएगा, ठीक। इसके बाद ये आपका मात्रक निकल आया। इसके बाद हम अगली क्लास में पढ़ेंगे हेडिंग, क्या पढ़ना है आपको अगली क्लास में, तो अगली क्लास में पढ़ना है लंबी परिनालिका का स्वप्रेरकत्व, ठीक, तो ये आपको पढ़ना है, ठीक। यहीं से आपकी क्लास समाप्त होती है। Thanks class, thanks for watching this video.